एक बार एक अमिर इंसान अपनी ओफिस में बैठा हुआ था ओफिस में चल रही वो सारी बातों से वो बहुत टेंस था और उसका मूड आफ था सड़नले उसकी नजर रास्ते पे एक बिखारी पे पड़ती है जैसे ही वो बिखारी को देखता है उसका मूड चेंज हो जाता है वो भगवान को याद करता है और भगवान को कहता है थांक यू बहगवान, मैं कितना नसीब वाला हूँ मुझे ओफिस के थोड़े बहुत टेंशन है पर मैं बिखारी नहीं वो भिखारी जो भीक मांग रहा है सड़नली उसके सामने से एक पागल गुजरता है जुसका हाल बेहाल है, कपड़े फटे हुए है और रास पे वो पागलपन कर रहा है जैसे ही ये भिखारी उस पागल को देखता है भगवान को याद करता है और कहता है तेंक्यू भगवान, मैं कितने नसीब वाला हूँ मैं बिखारी तो हूँ, पर मैं पागल नहीं अब वो पागलपन करता हुआ पागल आगे बढ़ता है और सड़नली उसके आगे से एक अम्बिलन्स गुजरता है जैसे ही वो अम्बिलन्स को देखता है तो सोचता है कि हे भगवान, थांक यू सो मज मैं कितना नसीब वाला हूँ मैं पागल तो हूँ पर मैं बिमार नहीं अब ये बिमार इंसान फाइनली हॉस्पिटल पहुंचता है और जैसे ही हॉस्पिटल पहुंचता है उसके सामने से एक डेड़ बॉड़ी गुज़टी है और वो डेड़ बॉड़ी को देखके सोचता है थांक यू भगवान मैं कितना नसीब वाला हूँ मैं बिमार तो हूँ पर मैं मरा नहीं अब ये मरा हुआ इंसान कुछ नहीं सोचता वो थैंक यू भी नहीं बोलता क्यों? क्योंकि वो मर चुका है यानि इस दुनिया में हर एक इंसान भगवान को थैंक यू कह सकते है सिर्फ और सिर्फ एक ही इंसान नहीं कह सकता और वो है मरा हुआ इंसान एक डेड इंसान किसी का थैंक यू तो पूछो अपने आपको कि जिन्दा हो कि मर गए अगर जिन्दा हो तो कितनी सारी चीज़े हैं जिसके लिए दिन भर आप भगवान को थैंक यू कह सकते हैं पर नहीं हम थैंक यू नहीं कहते हैं हमारा तो पूरा दिन कंप्लेंज में चला जाता है तो दोस्तों कहते हैं न कितना दिया है हम है उसकी बारे में सोची नहीं रहे हैं और क्या नहीं दिया बसinsi की बातों की वारे में चिंटा की जा रहे हैं तो life में अगर खुश रहना है यह फंडा अपना अपनाओ अपने blessings को चिक करो और दिल से भगवान को थांक्यू का हो, अभी भी अगर अगर आपको लगते, कि मुझे कुछ नहीं मिला है, मुझे भगवान यह नहीं दिया, अभी भी अगर आप complaint mode में हैं न, तो चलो, आपकी सारी complaints को दूर करने के लिए मैं आपको तीन प्लेसिस सजस कर दूँ जिन्द के इमिना ये तीन प्लेसिस पर ज़रूर जाके आओ जिस दिन इस तीन प्लेसिस पर जाओगे तो आपको खुश रहने का रास्ता मिल जाएगा तीन प्लेसिस है फॉस्पिटर, जेल, एंड समशान जिस दिन आप hospital की visit करके आते हैं तो पता चलता है कि हमारी health जो भगवान ने हमें दी है वो कितनी अनमोल है जब आप jail की visit करते हैं तो आपको अपनी freedom की कीमत होने लगती है जब आप स्मशान में जाते हैं तो पता चलता है कि oh my god ये life कितनी precious है ये life कितनी सुन्दर है so my dear friends life is worth living please leave it fully जिन्दगी जब चली जाती है उसके बाद में उसकी value होती है तो life में बहुत सारी चीज़े हैं औरड़ी हमें दी गई है तो उसका धन्यवाद करिए तो simple thank you कहते चलिए अपने blessings count करते चलिए और जिन्दगी को खुशी खुशी जीरे चलिए